सबस्क्राइब करें हमारा चैनल और बेल आइकन को दबाईए डेली जॉप अपडेट्स और फ्री ओनलाइन ट्रिटोरियल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए थैंक यू हाई व्रीवन वलकम अगें गाई और यूटीब चैनल तो मैं उस्ति शुर आज इस वीडियो में हम डिसकेश करेंगे mcqs and this mcqs will be from unit 2nd so unit 6 ke mcq series जो है वो मैंने अल्रीड इन उसकी वीडियो अपलोड कर दी है सो अब हम स्टार्ट करेंगे mcqs series from the unit 7 so मैं कुछ दिनों से वीडियो अपने ही अपलोड कर पा रहा था because I was not there so that's why and now finally I am again in front of you guys and जो series है हमारी mcqs की again we will start all this and start करने से पहले एक important notification as usual जैसे मैं देता हूं जिन बचों ने supervisor membership group जोइन कर लिया है that is very good it's not for that so अब supervisor membership group के बारे मैं बताना चाहता हूं थोड़ा बहुत जिनको नहीं पता जिन्हों ने supervisor membership group नहीं जोइन किया अभी तक so guys मैं अगर syllabus की बात करूं supervisor का हमने almost खतम कर दिया सिर्फ तो तीन topics रहते हैं within two or three days we will cover that also and उसके बाद online टेस्ट जो हैं वो start होने वाले हैं for supervisor exam okay यह online टेस्ट होंगे और टेस्ट सिर्फ हो सिर्फ इस ले ताकि आपने जो preparation की है उसकी practice हो सके okay आपने कहीं से भी कुछ भी prepare किया है at the end आप लोग जान सको कि मुझे कितना आता है ओके सुपर्वाइजर मेंबर्शिप ग्रूप क्या है एक्षिल प्रोग्राम है जो आपने स्टाइट किया है जिसमें आपको लेक्चर्स नोट्स यह 44 चार चीज़ें एक ही ग्रूप में डेकिन स्न करने के लिए आपको 560 रूपी टेकरки szyb आप आनलाइन करते हो फिर आपको 500 पे करना है ओके अगर आप बैंक से करो कि फिर 560 फिर 60 रुपी जो है वो बैंक वाले चार्च करते हैं वो कट कर लेते हैं तो वो सारे कैंडिडेट्स जो ग्रूप जोइन करना चाहते हैं यह जो नमबर आप देख रहे हो 7006332724 इस पर आप मुझे वाटसेब कर सकते हो या मुझे कॉल कर सकते हो और जो कैंडिडेट्स देखना चाहते हैं कि ऑनलाइन टेस्ट किस तरह से होता है तो मैंने नीचे डि वो टेस्ट देख सकते हो और दे सकते हो आप सारे उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा आप वहाँ से देख सकते हो ओके सो मैं सिरफ लास्ट में यही चीज़ कहूंगा कि यह जो मेंबर्शिप ग्रूप है ना यह अल्टीमेट क्योंकि आप क्योंकि अगर आप ग्रूप बुक्स की बात करोगे कहीं से भी कुछ भी करोगे यह जितने भी टॉपिक्स है ना इसमें दियो है एक लिए जर्नल कंसेप्ट है सोसाइटी क्यूमिनेटी फैमिली मैरेज सब सारी की सारी सुशोलिजी डाल दी हुई है और उसके बाद अगर हम बात करें त उसके बात आपका राइट स्कीम के बारे में जो भी है तो इन भी दिखा जाए तो इसमें सीरफ और सिरफ प्रक्टिस वाली बात है इसमें कोई बड़ी बात नहीं आप अगर में फैमिली के बारे में आपको बोलू को बढ़े तो आप सब us को पता होगा मेरीज क्या होती क क्योंकि जर्नल कंसेप्ट लेकिन मतलब यह ऐसी चीजें हैं मुझे ऐसा लगता है कि यह पढ़ने वाली नहीं प्रैक्टिस करने वाली चीजें तो आप पढ़ो कंसेप्ट देखो उनके क्या है दन उसके बाद आप टेस्ट दो बहुत इंपोर्टेंट है इसमें जो जादातर क्वेशन आएंगे वह सीदह सीदह आपको बहुत देजाएगा ओपर डेफिनिशन दी होगी सपोच जैसे मेरेज तो मेरेज में क्या है कि आपको ओपर डेफिन दे देंगे उसमें नहीं थो इसमें फिर उसके बाद टाइप से कोश्यन आपको आ सकते हैं मैरेज की बहूत सब्सक्राइब साटी है है पहले इसके पांच हो दो पांच वाले हैं तो सिरस उसके बाद जो पांच वालेमे क्यों कि सुछिश mãz से सारे तो आप वो सारी स्की में याद रहनी है कर वो स्टार्ड हुई किसने लौंच की टिक उसके बाद आठा है उसके राइट की तो उसको भी आपने रटा माल था भीदा सिदा question आएंगे कि फ्लाने राइट में किया दिया गया थोड़ा से लंगवेश CEO कि होगा अगर आपको पता होगा कि इसंद में क्या दिया गया तो तो मुझे असा लगता कि जो मैंने लाष्च यह का पेपर मैंने देखा सुपरवाइजर का उसमें उन्होंने सीधा सीधा क्वेशन डाले हूए सीधा सीधे कुछे हूए आपको सीधा पूछा हुआ कि what is the following characteristics of community के characteristics दिये हुआ है सीधे से definition में से question दिये हुआ है तो आपको आपको भी कुछ नहीं करना आपको भी सिंपल उसी तरह से पढ़ना ठीक है क्योंकि questions आएंगे ही वैसे अगर डीप भी जाते हैं तो 120 में से 20 question deep डाल देंगे मैं तो 30 डाल देंगे चलो 40 डाल देंगे लेकिन 80 question ऐसे होंगे जो सिरफ और सिरफ concept से पूछा जाएंगे सिरफ और सिरफ basic question होंगे ठीक है इसलिए first focus on concept दें उसके बाद देखो जब आप concept पे focus करोगे तो आप पूरे syllabus को cover करोगे पूरे syllabus को पढ़ सकते हो आप पूरे syllabus को पढ़ने के बाद even revise भी कर सकते हो उसको ठीक है तो add the end में सिर्फ इतना बोलूँगा कि इस तरह से पढ़ो कि आपका selection list में नाम आ जाए आप एक दो नमबरों से रह मत जाओ ठीक है उस तरह से smart work करना सो यह membership group जो है ना इसमें लास्ट में मैं आप लोगों के feedbacks किया लास्ट में और हां इसमें एक्षिली जो different states में जो exams हुए है उन exams के papers को भी मैं लेके ना वो भी आपके साथ शेर करूँगा ठीक है मतलब most of the questions जो होंगे वह सेम रहेंगे थोड़ा वो difference होगे वह कुछ पेपर के भी पेपर online convert करके ना आप लोगों को दिये जाए थाकि वहां से भी benefit हो आपको पता लेगे तो finally मैं यही बूलूँगा कि वह सारी candidates जोनों ने अभी तक supervisor membership को चाहिन नहीं किया वो जल्दी से जल्दी group को चाहिन कर लो बस क्योंकि अब उसके बाद यह दो-तिन द पेपर स्टार्ड हो जाएंगे और वो पेपर जो हो रहेंगे उनमें से maximum में जो पेपर होंगे वहां से question टाम हूँगा सेम वैसे कि वैसे test होंगे वैसे कि वैसे set होंगे जो आल्रेडी पूछे गए हैं एक्जाम में बिल्कुल सेम वैसा ही होगा ताकि आप लोग reality से वाक और हां अगर किसी ने अभी तक प्रेपरेशन नहीं कि यह फुल प्रेपरेशन फुल प्रेपरेशन आइमीन तो से कि जिन्हों ने भी अभी मदब किया है लेकिन दिल में वैसा नहीं किया मुझे कुछ आता है इस चीज़ को देखें तो वह भी ग्रूप जोइन करें उनको आप इस पर मुझे वाटसब करो आपको सारी इंफर्मेशन प्रोइड करते चाहिए ओके सो देखो आज की जो में डिसकेस करने वाला होना आपसे वो टेन एमसी क्यूस है सिरफ उन एमसी क्यूस को डिसकेस करना आई थिंग मतलब आपको थोड़ा बहुत आईडिया हो सकता है लेकिन दस एमसी क्यूस से कुछ भी नहीं होता मैं सिंपर पता दूं मैंने अल्रेडी सेवन्थ यूनिट के बल्क में सी क्यूस में डाल दी है और वो केंडिया सब्सक्राइब करने का मकसद सिरफ यही है कि आप लोगों को पता लग चाहिए कि में में हो क्या रहा है और नीचे जो मेरा डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया आउनलाइन टेस्ट का वहां से भी आपको आईडिया हो जाए कि किस तरह से आउनलाइन टेस्ट हो जिसको नहीं पता लगा हो मुझे पूछ लेना मैं आपको प्रवाइड कर तुमको वैसा क्यों है ठीक है तो एड 160 का सर्वर नहीं आता सर्वर की कॉसों हजारों में होती है लेकिन एक छोटा सा माउंट रखके है तक कि हर एक बंदा दे सके ओके सो चलिए स्टार्ट करते हम एंसी क्यूज को तो इन एंसी क्यूज को मैं सिर्फ यह कहूंगा कि मैंने और लड़ी बल्क में यह सारे एंसी क क्यूज में डाल दिये हैं आप अब में अपर सिर्फ यहां सर्व टाइड गूल और उत िबहर एंस ऑल थो कि चंड रहे है लोखिदवाडी तो वुष दर्ट अन्ट वस गॉपाल हरी देश्मुक तो ए इस राइटान फिस क्वेशन के मैं बात करूं तो सेकिन क्वेशन में कि जो 19th संच्री की री वेकिनिंग जो हुई थी इंडिया की वस कन्फाइंड वो किस बंदे को कन्फाइंड की जाती है वह किस बंदे को नहीं किस चीज को कन्फाइंड की जाती है अपर मिडल क्लास चीज को कन्फाइंड करता है 90th century की री वेकिनिंग इंडिया थर्ड क्रेशन के अगर हम बात करें तो थर्ड क्रेशन में कहता है कि नीचे जो भी नाम दिये हैं उन में से सर्वंट आफ इंडियन स साइटी का फाउंडर कौन था तो दैट वस जी के गोखले ओके फॉर्थ क्रेशन की बात करें तो फॉर्थ क्रेशन में की पीरियर जो रहता है दिविए पीरियट ओफ इंडियन फ्रीडम स्ट्रगर हूं अमंग दो फॉलिंग स्टार्ट इस सेंटल हिंडू स्कूल को स्ट फॉर्थ क्रेशन की बात करें तो शाषन प्रकास जो थी वो किसस ने लिखिए थी तो वेन इंपोर्टन कॉशिन ऊर्मों ये वह बूख है किस्नल की वो तो वस्वामी ध्याना शाहिवतीर सण्वाट जो है वह फॉंडर ऑफ रादास्वामी शचन्व टॉट्ट सु तो ए सो सब्सक्राइब बात करें तो मंगदा फॉलिंग वाज फाउंडर आफ देव समाच तो देट वाज स्वारी देट वस सी ओके एट्सक्राइब जो है वो है कि डाइश फाउंड़ वाए राधा खनेदव इन आडर टू काउंटर दे आइडिया अफ ब्रह्मो ठीक ब्रह्मो एक समाच था ना उस चीज को काउंटर करने के लिए कौन सी चीज जो थी वो फाउंड की के थी राधा करने देदवारा ब्रह्मो के आइडिया को काउंटर करने के लिए एंड देट वस धर्मासवा ओके तो नाइंथ क्वेशन जो है वो है डैश वादन ऑठोडिक्स सनांतनिस्ट बट ही अज नेवल सेक्टरियन एंड और फंडमेंटलिस्ट तो हो वस दाट एट एट वस एमम माल भिया ओके 10th question की बात करें तो कहता है कि इंडियन फ्रीडियम स्ट्रगल के दुरान नेशनल सोशल कॉन्फरेंच जो थी वो फॉर्म्ड गीए थी क्या रिजन था इसकी फार्मेशन के बीच्छ है अधा मेन रिजर्ब वास की इंडियन नेशनल कॉंगरेंच जो थी वो गाइज लास्ट मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कि इन दस question से कुछ नहीं होने वाला किसी का मैं पहले बता दूं सो यह सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए कि इस तरह की चीज़ा डिसक्रस की जा रही है हूं आम पर ओके सो अल्रडी वल्क मैं 200 200 प्लस mcq मै आप खुद बोल रहा हूं ठीक है आप मैं सिर्फ यही कहूंगा कि आप जल्दी से जल्दी मेंबर्शिप ग्रूप जो है वो जोईन करो ताकि सारी की सारी चीजन जो है वो आपको प्रवाइड के जाए और आप अच्छे से प्रपेशिन कर सका होगे तैंक्स वाचिंग व